So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So guys, आज हम बात करेंगे Alok Industries limited के बारे में। सो गाइस, Alok Industries में अगर देखा जाए तो कुछ इंपॉर्टेंट लेवल हैं जो समझना काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट हो जाता है, क्योंकि अगर देखा जाए तो स्टॉक एक बड़ा सपोर्ट लेने की तैयारी में है और अगर इसने सपोर्ट ले लिया तो वहाँ से जो तेज़ी हमें देखने को मिलने वाली है काफ़ी शानदार तेज़ी और रह सकती है। तो गाइस, ख़रीदारी का सही मौका आपको मिलने वाला है, तो वीडियो को एंड तक देखना। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल The Mahajan Trader को सब्सक्राइब नहीं किया है तो गाइस प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना फॉर शेयर्स के अपडेट्स के लिए, शेयर्स की latest news के लिए। तो करते हैं वीडियो को स्टार्ट और चलते हैं Alok Industries के ऊपर। सो गाइस, बात कर रहे हैं Alok Industries limited की, तो यहाँ पर किस लेवल पे स्टॉक ने आज क्लोजिंग दी है? बाईस रुपये पैंतीस पैसे के प्राइस पे Alok Industries यहाँ पर क्लोजिंग देता हुआ नज़र आया है। साथ ही अगर बात करें तो यहाँ पर सत्तर पैसे तक की बढ़त हमें इस शेयर में देखने को मिली है 3.23% के हिसाब से। तो गाइस, ऐसे ही अगर कंटिन्यूसली स्टॉक बढ़ता रहा तो आने वाले टाइम में अच्छे रिटर्न दे सकता है, बट लेवल्स को समझना काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट हो जाता है। यहाँ पर ऐसा नहीं है कि स्टॉक बिना सपोर्ट बिना रेजिस्टेंस के अपसाइड डाउन्स कर रहे, तो उसके लिए भी प्रॉपर सेटअप लगता है गाइस। और वही अगर बात करें आज स्टॉक में क्या हुआ, बाईस रुपये पच्चीस पैसे पे स्टॉक ओपन हुआ था, तेईस रुपये का हाई लगा था, इक्कीस रुपये का इसने लगाया है लो। मार्केट कैप क्या कहता है, इलेवन पॉइंट टेन थाउजेंड करोड़ के आसपास का इसका मार्केट कैप है। बात करेंगे अब इसमें क्या है लेवल्स, तो यहाँ पर आप देख सकते हो Alok Industries के कुछ लेवल्स को। तो यहाँ पर आप देखेंगे तो अपसाइड डाउन्स मोमेंटम काफ़ी ज़्यादा स्टॉक में हो रहे हैं। स्टॉक कभी ऊपर जाता है तो कभी नीचे आता है, तो एक रेंज में स्टॉक फंसा हुआ था। उसके हिसाब से अगर देखा जाए तो बिल्कुल जब इसमें ब्रेकआउट मिला था, पहला ब्रेकआउट तो हमारा फेल हुआ था, और उसके बाद की अगर बात करें तो सेकंड ब्रेकआउट हमें बिल्कुल एक प्रॉपर तरीके से मिला है। यहाँ पर सस्टेन स्टॉक ने किया और एक बड़ा जंप लगाया, और यहाँ पर थर्टी फाइव रुपीज़ के आसपास स्टॉक गया भी था। फिर वहाँ से एक्चुअल में हुआ क्या, वहाँ से स्टॉक नीचे आना स्टार्ट हुआ, यहाँ से स्टॉक ने सपोर्ट लिया, फिर ऊपर गया, फिर रेजिस्टेंस लेके नीचे आया। और यहाँ पर जब गैप डाउन हुआ था तब मैंने बोला था कि जिस तरीके से गैप डाउन हुआ है उसी तरीके से एक बड़ा मोमेंटम आएगा ऊपर की ओर का, और वहीं से स्टॉक फिर से आया है नीचे की ओर। तो गाइस यहाँ पर सपोर्ट की बात कर रहे थे तो बीस रुपये का सपोर्ट यहाँ पर आपको दिखेगा। क्यों? क्योंकि यहाँ से स्टॉक ऊपर गया था फिर नीचे आया था, यहाँ पर सपोर्ट लेके ऊपर गया, तो बीस रुपये के आसपास से सपोर्ट लेके ऊपर की ओर जा सकता है। तो गाइस बिल्कुल एक सपोर्ट की देरी है और बिल्कुल स्टॉक ऊपर की ओर जाएगा। और यहाँ पर पिछले कई टाइम से ऐसे पैटर्न्स बनते हुए हमें नज़र आए हैं, यहाँ पर आप देख सकते हो। पहले भी साइडवेज ये स्टॉक चला है गाइस, यहाँ पर आप देखोगे साइडवेज चला, फिर ऊपर गया, फिर साइडवेज चला, फिर ऊपर गया, फिर यहाँ पर साइडवेज चला है। फिर ब्रेकआउट के हिसाब से जो स्टॉक ऊपर जाएगा फिफ्टी थ्री रुपीज़ के आसपास स्टॉक यहाँ पर जंप लगा सकता है। वही अगर बात करें इसमें कुछ लेवल्स की, तो स्टॉक में पिछली बार अगर देखा जाए तो यहाँ से स्टॉक नीचे की ओर आया था, फिर स्टॉक साइडवेज गया, फिर ऊपर गया, फिर साइडवेज चला, फिर ऊपर गया, फिर यहाँ से सीधा ऊपर की ओर चले जाएगा। बढ़ते हैं अब आगे, तो जो स्टॉक का 52 वीक्स का हाई है, तो 52 वीक्स का हाई क्या कहता है, यहाँ पर अगर देखोगे तो पैंतीस रुपये अस्सी पैसे का हाई है, लो है बीस रुपये के आसपास का। प्राइस परफॉर्मेंस स्टॉक का क्या है, यहाँ पर वन वीक का अगर देखोगे सिक्स पॉइंट नाइन्टी परसेंट है, वन मंथ का nineteen point fifty three percent है, थ्री मंथ्स का twenty four point nineteen percent है, ईयर एंड हाफ का thirteen point fifty nine percent है। पिछले छः महीने से अब तक के बिल्कुल ये माइनस में इसने रिटर्न्स दिए हैं, तो काफ़ी बड़ी बात, बुरी बात है। और वही अगर बात करें वन वीक वन ईयर का तो प्लस में है और थ्री ईयर्स का भी प्लस में है। ट्रेड वैल्यू क्या कहता है, तो वन करोड़ के आसपास का ट्रेड वैल्यू रहा है, आप देख सकते हो। एस्टरडे की बात करें दो करोड़ का ट्रेड वैल्यू रहा है, सेवेंटी फोर लाख का कॉम्बिनेंट डिलीवरी। वन वीक के एवरेज की बात करें दो करोड़ का ट्रेड वैल्यू फिफ्टी सेवन लाख का कॉम्बिनेंट डिलीवरी है। वन मंथ के एवरेज में दो करोड़ का ट्रेड वैल्यू है, सेवेंटी सेवन लाख का कॉम्बिनेंट डिलीवरी देखने को मिल जाएगा। अब बात करते हैं कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़े की। कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़े बिल्कुल यहाँ पर क्या कह रहे हैं गाइस, तो यहाँ पर हंड्रेड परसेंट बाइंग के लिए कहा जा रहा है। और वही गाइस यहाँ पर अगर देखोगे तो Alok Industries आने वाले टाइम में अच्छे रिटर्न्स दे सकता है। यहाँ पर अच्छी झलकें भी हमें देखने को मिली हैं, बट स्टॉक में जो मार्केट में डाउन ट्रेंड आया है उसकी वजह से स्टॉक भी गिरता हुआ दिखाई दिया है काफ़ी बार। वीडियो अच्छा लगा होगा, वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.